हाय फ्रेंड्स, आपका हमारे YouTube channel meals and gadgets में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम रोटी से कढ़ाई में Mexican cheese roll snacks बनाएंगे। आजकल बच्चों को सब्जी रोटी छोड़कर सब कुछ खाना अच्छा लगता है, इसलिए आज हम रोटी और सब्जी को फास्ट फूड के स्टाइल में बनाएंगे। आप विश्वास मानिए, इस Mexican roll की थाली थोड़ी देर में चट हो जाएगी। Mexican Cheese Roll बनाने के लिए हमें 21 रोटियां चाहिए। रोटी का आटा, नमक और हल्का मोइन लगाकर बनाएं। देखिए बनने के बाद हमारे रोल कितने अच्छे तैयार हुए हैं और इसमें से खिंचता हुआ चीज़ कितना सुंदर लग रहा है। तो चलिए अपना Snacks बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन को मीडियम फ्लेम पर गैस पर रखें। इसमें दो टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डालें। इसके बाद लहसुन की पंद्रह कलियां चॉप्ड करके डालें। इसे हल्का सा सौते करें। अब इसमें दो प्याज महीन टुकड़ों में काट कर डालें। इसे हल्का सा चला दें। हमें प्याज को लाल नहीं करना है, बस हल्का सा सेकना है। अब इसमें तीन हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा छोटे टुकड़ों में काट कर डालें। हम अपनी इस सब्जी में सभी वेजिटेबल्स बारीक टुकड़ों में काट कर ही डालेंगे। इसे थोड़ा सा चला दें। अब इसमें आधा फूल गोभी काट कर डालें और इसे चलाएं। हमें वेजिटेबल्स को पकाना नहीं है, क्रिस्पी ही रखना है। थोड़ा चलाने के बाद इसमें एक बैगन लंबे पतले टुकड़ों में काट कर डाल दें। तीन गाजर काट कर डालें। अब इसे चलाकर मिला दें। इसके बाद पैन में तीन कैप्सिकम काट कर डालें और चला दें। अब हम पैन में मसाले डालेंगे। आधा टीस्पून हल्दी डालें, आधा टीस्पून लाल मिर्च डालें, आधा टीस्पून गरम मसाला डालकर इसे हल्का सा चला दें। अब इसमें एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, आधा टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून इटालियन हर्ब, एक टीस्पून सफ़ेद नमक और आधा टीस्पून काला नमक डालकर इसे चलाकर अच्छे से मिला दें। अब इसमें दो टेबलस्पून कच्चे प्याज के हरे कटे पत्ते डालें और चलाकर मिला दें। देखिए हमारी सब्जी से बहुत अच्छी खुशबू उठनी शुरू हो गई है और इसने रंग बदलना भी शुरू कर दिया है। अब इसमें आधा पैकेट टमाटो प्यूरी का डालें और इसे चलाकर मिला दें। अब इस सभी मटेरियल को सूखने तक हाई फ्लेम पर एक मिनट के लिए पका लें। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करें और सही समय पर हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए Bell Icon प्रेस करें। हमारी सब्जी अब तैयार हो गई है, इसे उतार लें क्योंकि हमें सब्जी को क्रिस्पी ही रखना है।
अब एक प्लेट जिसमें हमें अपनी रोटी के रोल रखकर पकाने हैं उसे तेल से ग्रीस कर लें। प्लेट का साइज इतना होना चाहिए कि ये आराम से उस कढ़ाई में आ जाए जिसमें हमें अपने रोल्स को बेक करना है। बस अब फाइनली रोटियों को फिलिंग करने की बारी है। इसके लिए हमें कुल 21 रोटियां चाहिए। हम सात-सात रोटियों के 3 ग्रुप बनाएंगे और सभी रोटियों को चाकू या कैंची की सहायता से बीच से दो कर लेंगे। हम नाइफ़ की सहायता से बहुत आसानी से रोटियों को बीच से दो कर लेंगे। हमने अपनी सभी रोटियों को बीच से दो कर लिया है। अब हम रोटियों की फिलिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम रोटी के एक टुकड़े को लेंगे, उसमें हम शेजवान सॉस लगाएंगे। अब रोटी के बीच में एक टीस्पून तैयार की गई सब्जी रखेंगे। इस सब्जी के ऊपर आधा टीस्पून मोजरेला चीज़ डालेंगे और रोटी को एक किनारे से पकड़कर कोन की तरह फोल्ड करना शुरू करेंगे। देखिए हमारा कोन तैयार हो चुका है। बीच में सब्जी रखने से रोटी का फोल्ड आगे से फ्लावर की तरह दिखता है। अगर हम सब्जी किनारे पर रखेंगे तो एक के ऊपर एक परत लिपट कर रोटी का कोन सिंपल बनेगा। हम इसी तरह अपनी सभी रोटियों से कोन बना लेंगे। देखिए हमने शेजवान सॉस रोटी में अच्छी तरह लगा दी है। अब इसके बीचों बीच हमने सब्जी डाल दी है, ऊपर से मोजरेला चीज़ डाल दिया है और बहुत आसानी से हम इस कोन को बना लेंगे। देखिए हमारा कितना सुंदर कोन तैयार हो चुका है। अब ग्रीस करी गई प्लेट के बीचों बीच एक कटोरी रख दें और 7 रोटियों से बनाए गए 14 कोन इस कटोरी के चारों तरफ सेट कर दें। हमने अपने 14 कोन प्लेट में सेट कर लिए हैं। अब इन सेट करे गए कोन्स के ऊपर मोजरेला चीज़ डालें और बारीक कटा हुआ धनिया डाल दें। थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल दें, इटालियन हर्ब डाल दें और इसे ढक दें। आगे का प्रोसेस चालू करने से पहले हम अपनी कढ़ाई को प्री हीट कर लेते हैं। एक कढ़ाई में एक कटोरी नमक डाल दें, उसमें एक स्टैंड रख दें और लो फ्लेम पर कढ़ाई को प्री हीट होने दें। इसके बाद हम अगली 7 रोटियों के 14 कोन तैयार करेंगे। 7 रोटियों से 14 कोन तैयार करने के बाद हम इन्हें भी प्लेट में सेट कर देंगे। हमने प्लेट में 14 कोन पहले सेट करे थे, अब इन 14 कोन के ऊपर हम 14 कोन और सेट कर देंगे।
देखिए हमने अपने सभी कोन सेट कर दिए हैं। अब इन सेट करे गए कोन्स के ऊपर हम मोजरेला डालेंगे, हरा धनिया डालेंगे, कश्मीरी मिर्च और इटालियन हर्ब डालेंगे। हम अपनी चौदह रोटियों के कोन बना चुके हैं। अब बची हुई सात रोटियों के कोन बनाकर भी हम इसके ऊपर सेट कर देंगे। हमने अपनी सभी रोटियों के कोन बनाकर प्लेट में सेट कर लिए हैं। अब इस पूरी तरह सेट प्लेट के ऊपर ज़्यादा सा मोजरेला चीज़ डालें और हरा धनिया डालें। ऊपर से थोड़े से सफ़ेद तिल डाल दें, कश्मीरी लाल मिर्च और इटालियन हर्ब डाल दें। अब सभी कोन्स के ऊपर थोड़ा थोड़ा शेजवान सॉस लगा दें। इससे हमारे कोन्स सुंदर तो लगेंगे ही, इसका स्वाद भी बहुत बढ़ जाएगा। हमारी मैक्सिकन Cheese Roll की प्लेट अब बेक होने के लिए पूरी तरह तैयार है। हमारी कढ़ाई भी प्री हीट हो चुकी है। अब हम अपनी प्लेट को प्री हीट कढ़ाई में शिफ्ट कर देंगे और इसे लो मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए चीज़ मेल्ट होने तक बेक करेंगे। 10 मिनट हो गए हैं। देखिए हमारे रोल कितने अच्छे बेक होकर निकलेंगे। देखिए हमारी रोटियों का चीज़ मेल्ट हो चुका है और चीज़ मेल्ट होने के बाद हमारे रोल्स कितने सुंदर लग रहे हैं। अगर आप घर पर डोमिनोज जैसी कोई डिश बहुत आराम से बनाना चाहते हैं तो कमरे में बैठकर बहुत आराम से इन रोल्स को तैयार कर लें। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी इन बेक्ड रोल की प्लेट को देखकर अपने आप को रोक नहीं पाएंगे। देखिए प्लेट से रोल बाहर निकालने पर इनका चीज़ कितना परफेक्ट खिंच रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे रोटी से तैयार मैक्सिकन चीज़ी रोल की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक शेयर करें, हमारे चैनल को Subscribe करें, Bell Icon प्रेस करें। हमारी अन्य सभी रेसिपीज़ के video के लिंक इस video के अंत में आई बटन में पड़े हुए हैं। Thank you for watching.